तिकमगड में स्कूटी सवार महीला टीचर को डमपर ने टक्कर मार दी, जिसके बाद टीचर स्कूटी समय के डमपर के नीचे आ गई डमपर चालक ने ब्रेक लगा दिया जिससे महीला पहिय के नीचे आने से बज गई घटना अस्पताल चोरहय के पास की है पुलिस ने बताय कि स्कूटी से घर जा रही नीधी मिश्रा को डंपर ने पीछे से टक्कर मार दी वाहन की रफतार कम होने से वो डंपर के अगले टायर के नीचे आने से बाल बाल बज गई नीधी के पती राजू मिश्रा ने बताय कि उनकी पतनी सरकारी सिक्षक है वो जब परिक्षा करा कर इसकूटी से घर जा रही थी तब ही अस्पताल चोराहे पर पीछे से आ रहे डंपर ने उन्हें टक्कर मार दी जिससे वो इसकूटी सहीद गिर गई और डंपर के नीचे आ गई कोटवाली पुलिस ने महिला की शिकायत पर डंपर को जब्त कर लिया है तिकमगर से सुवत पाठक की रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल S24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले